और दमोह के कुआ खेड़ा गांव के पास चलते हाईवे ट्रक में आग लग गई। देखते ही देखते हाइवा ट्रक धूं-धूं कर कर जलने लगा। ट्रक चालक परिचालक ने ट्रक से कूदकर अपनी जान बचाई। वहीं सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची फायर ब्रिगेड की टीम ने आग पर काबू पाया। तो आपको बता दें कि हाईवे पर चलते ट्रक में आग लग गई और ट्रक धूं-धूं करके जल गया। ये तस्वीर आप देख सकते हैं, दमोह की तस्वीर। हालांकि गनीमत ये रही कि ट्रक चालक और परिचालक सुरक्षित हैं। समय पर उन्होंने अपनी ट्रक से कूदकर जान बचा ली। ये तस्वीर आप देख सकते हैं, जिसके बाद दमकल विभाग मौके पर पहुंचा और इस आग को काबू पाया गया। तो देखते ही देखते ट्रक धूं-धूं कर जलने लगा। ये तस्वीर आप देख सकते हैं दमोह के हाईवे की ये तस्वीर, जहां पर चलते ट्रक में आग लग गई। उस समय ट्रक में चालक और परिचालक मौजूद थे। समय रहते गनीमत ये रही कि ट्रक और ट्रक के चालक और परिचालक ने कूद कर अपनी जान बचा ली, वरना कोई बड़ा हादसा भी हो सकता था। बाद में दमकल विभाग को सूचित किया गया। दमकल विभाग मौके पर पहुंचा और आग को बुझाया गया। ये तस्वीर आप देख सकते हैं दमोह हाईवे की तस्वीर, जहां पर चलते ट्रक में आग लग गई और आग धू-धू कर जलने लगा। देखते ही देखते चलते ट्रक में आग इतनी ज्यादा फैल गई कि जो चालक और परिचालक थे उन्होंने ट्रक से कूदकर अपनी जान बचाई, वरना कोई बड़ा हादसा हो सकता था। हालांकि आग क्यों लगी है इस कारण, इनके कारणों का अभी तक पता नहीं चल पाया है। कारणों की जांच की जा रही है, लेकिन तस्वीर आपके सामने, अंदाजा आप लगा सकते हैं कि आग कितनी भयंकर थी। जैसे जैसे गर्मी बढ़ रही है वैसे वैसे वाहनों में आग लगने का सिलसिला भी सामने आ रहा है। ये तस्वीर दमोह की है, दमोह हाईवे पर, जहां पर एक चलते ट्रक में अचानक आग लग गई और वक्त रहते चालक और परिचालक ने ट्रक से कूदकर अपनी जान बचा ली, लेकिन ट्रक पूरी तरह से जलकर खाक हो चुका है। इसके बाद मौके पर दमकल विभाग को सूचित किया गया। दमकल विभाग यहां पर पहुंचा और इस आग पर काबू पाया गया। ये तस्वीर आप देख सकते हैं, ये तस्वीर आप देख सकते हैं दमोह हाईवे की तस्वीर। जैसे जैसे गर्मी का पारा बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे इस प्रकार की घटनाएं भी सामने आ रही हैं।